आगरा में एक शादी में रजगुले को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया बताने कि ये घटना एत्मातपुर की है जहां देर रात दो पक्षों में विवाद हो गया दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई और मारपीट के दोरान ही चाकुबाजी भी हुई मारपीट में कई लोग घायल हो गए घायलों को अस्पिताल में भरती कराया गया है जहां एक यूवक की लाज के दोरान मौद भी हो गई है जानकारी के मताबिक कल देर रात कजबे के विनाएक धवन में खंदोली के व्यापादी वाकर के दो बेटे जावेद और राशित की शादी एत्मातपुर के महला शेखान के रहने वाले उस्मान की बेटियों से हो रही थी ऐसे में एक बाराती ने रजगुले वाले से एक से ज्यादा रजगुले मांगे इस दोरान काउंटर पर खड़े यूवक ने मना कर दिया दोनों में विवाद होने लगा और देखते ही देखते विवाद इतना बढ़ गया कि रजगुलो के लिए चाको निकल आए इसी चाको बाजी में बारात में आया 20 साल का समी गंबी रूप से घायल हो गया जिसे इलाज के लिए एस्पताल ले जाया गया लेकिन इलाज के दोरान ही उसकी मौत हो गई जबकि कई लोग घायल भी हुए अलाकि घटना के बाद बारात बिना दुलन वापस लोट गई हंगामे की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँच गई और तनाव को देखते हुए एत्मातपुर में फोर्स तनाप कर दी गई है वहीं भाईदूच की तयारियों के बीच उत्तरप्रदेश के मैनपुरी जिले में जहरीली चाय पीने से दो मासूम समेथ तीन लोगों की मौत हो गई है वहीं दो लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है जिनने इलाज के लिए इस्पताल में भरती कराया गया है इस घटना की सूचना पर पहुँची पुलिस ने तीनों शवों को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया है और मामले की चानबीन शुरू कर दी है वो बेसुद होकर गिर पड़े परीजन जब तक उन्हें समालते तब तक शिवननन का बेटा 6 साल का शिवांग और 5 वर्षिये पुत्र दिव्यांश की भी हालत बिगर गी जिसके बाद आनन फानन में परीजन तीनों को लेकर जिलास्पिताल पहुँचे जहां डॉक्टरों ने रविंदर सिंग, शिवांग और दिव्यांश को मृत घोशित कर दिया वहीं दो लोगों का इलाज चल रहा है वहां तीन लोगों की मौत की खबर सुनते ही परीजनों में कोहराम मच गया वहीं अभी तक ये साफ नहीं हो सका है कि आखिर चाय में ऐसा क्या था जिसे पीने के बाद ही तीनों की हालक बिगड़ गई थी